अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में urdu fonts का एक मुकम्मल पैक लेके आ चुका हूं। बिल्कुल लेटेस्ट वाले fonts और बहुत ही स्टाइलिश। आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हो, कैसे इसको इंस्टॉल कर सकते हो, कैसे आपको इसको डाउनलोड करना और कैसे इसको पिकआर्ट या पिक्सा लैब या फिर अपने photoshop में इंस्टॉल करना होता है। और हाँ, अपने फ़ोन में उर्दू लिखने के लिए आपके पास एक उर्दू कीबोर्ड होना चाहिए और उर्दू कीबोर्ड कैसे अपने फ़ोन में इंस्टॉल करते हैं ये मुकम्मल गाइड आपको मिलेगी। चलें अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं।
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे। <laughs>
तो पहला स्टेप रहता है डाउनलोडिंग। आप कैसे पूरी फाइल को एक ही क्लिक में आप डाउनलोड कर सकते हो। तो नीचे डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, जो वीडियो से वक्त आप देख रहे हैं इसके राइट साइड पे एक छोटा सा एरो का बटन बना होता है, इसके ऊपर आप क्लिक करके नीचे डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। अगर आप कंप्यूटर से लॉगिन है तो नीचे शो मोर का बटन आपको मिलेगा, उसके नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। तो वहाँ पर आपको डाउनलोड लिंक मिल जाएगा, जिसके ऊपर क्लिक करके आप एक ही क्लिक में पूरी फाइल आप डाउनलोड कर सकते हैं बहुत आसानी से। लेकिन डाउनलोडिंग का फिर भी कोई मसला है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, मैं आपकी हेल्प ज़रूर करूँगा। तो दोस्तों दूसरा स्टेप रहता है इस फाइल को अनजिप करने का, ओपन करने का। तो यहाँ पर ये फाइल जो आप डाउनलोड करते हैं तो इस ये एक जिप फाइल होती है, रार फाइल होती है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आप स्क्रीन पर, तो जिप लिखा हुआ है और कुछ रेड कलर का आइकॉन बना हुआ है। जो भी फाइल है उसका नाम के आगे एंड पे रार लिखा होगा या फिर जिप लिखा होगा। इसको ऐसे आप ओपन नहीं कर सकते, ये जिप फाइल होती है। आपको अनजिप करने के लिए कोई भी एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। मैं आपको रिकमेंड करता हूँ आप रार एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें। कंप्यूटर में विनर are एक एप्लीकेशन मिलती है, उसको इंस्टॉल कर लीजिए और जिससे आप इसको अनजिप कर पाएंगे और अनरार कर पाएंगे। ठीक है, आर ए आर लिखिए प्ले स्टोर पर आपको इस नाम की एप्लीकेशन मिल जाएगी। ये इसी को मैं यूज़ करता हूँ, ये बहुत अच्छी एप्लीकेशन है। इसके ज़रिए आप इसको अनजिप कर सकते हैं। अनजिप करने का बहुत ही सिंपल सा मेथड है। कोई भी यहाँ पर फाइल जो भी आपने डाउनलोड किया है उसके एंड उसके ऊपर आप सिंपल एक क्लिक करेंगे। यहाँ पर मेरे पास आ, कुछ fonts हैं, ये देखिए मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर इस टाइप का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा और ऊपर आपको देखने को मिल रहा है एक फ़ाइल और उसके साथ एक चेक बॉक्स बना हुआ है। तो इसको आपने चेक कर देना है या इसको लाजमी करना है। बहुत सारे दोस्त यहाँ पर गलती करते हैं जिसकी वजह से उनकी फ़ाइल जो है वो अनजिप नहीं होती। तो इसको आपने चेक कर देना और उसके बाद ऊपर डिलीट का एक बटन बना हुआ है बाल्टी सी, उसके साथ अनरार एक ऊपर की तरफ एरो का बटन बना हुआ है। मैं आपको जूम करके दिखा सकता हूँ। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपकी फ़ाइल अनरार वाले मोड में आ जाएगी। यहाँ पर ओके करेंगे तो आपकी फ़ाइल अनरार हो जाएगी। ठीक है, तो इसके बाद इसको आप ओपन कर सकते हैं। अनरार होने के बाद में ये फ़ाइल कहाँ पर जाती है, तो जिस फोल्डर से आपने उठाई थी, लाइक आपने जब डाउनलोड की तो डाउनलोड वाले फोल्डर में होगी, तो यहाँ पर डाउनलोड वाला फोल्डर खोला तो यहाँ पर ही येलो कलर का फोल्डर बन के आ जाएगा। पहले वो रेड कलर का होगा, जब आप उस रेड नहीं हो सकता और भी कुछ कलर आपके पास हो सकते हैं, फ़ोन के हिसाब से ये चेंज होते रहते हैं। तो जब आप इसको ओपन करेंगे तो इस तरह ओपन वाला फोल्डर होगा, जैसे इसको आप क्लिक करके ओपन कर सकते हैं। इसी तरीके से आपका जो फोल्डर है वो ओपन हो जाएगा। तो आप इस फोल्डर को ओपन करेंगे, यहाँ पर आपको fonts मिल जाएंगे, लेकिन इनके ऊपर क्वेश्चन मार्क्स बना हुआ है। टी टी एफ की फाइल होती है, ओ टी एफ या टी टी एफ की फाइलें होती हैं सारी fonts की।
तो इनको आप सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने का लॉन्ग प्रेस करके रखें और एक सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको सिलेक्ट ऑल की ऑप्शन कहीं ना कहीं मिल जाएगी, तो सिलेक्ट ऑल इसको कर लीजिए और उसके बाद आपको कॉपी कर लेना है। यहाँ से कॉपी कर लें या मूव कर लें, नहीं आपको कॉपी करना चाहिए। कॉपी करने के बाद आप थोड़ा सा बैक जाएंगे और हम सबसे पहले पिक आर्ट में इसको ऐड करते हैं। पिक आर्ट में ऐड करने का तरीका बताता हूँ पहले, बाद में हम पिक्सल लैब में ऐड करेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा और बैक जाएंगे तो यहाँ पर इंटरनल स्टोरेज में इंटरनल इंटरनल स्टोरेज में जाएंगे तो यहाँ पर आपको पिक आर्ट का फोल्डर फाइंड करना है। पिक आर्ट का फोल्डर ये रहा, यहाँ पर fonts की ऑप्शन मिल जाती है थर्ड नंबर पर। इसके ऊपर आप क्लिक करके यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। नीचे पेस्ट का बटन ओपन है तो इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा, पूरा पूरा फॉन्ट यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। लेकिन मैं यहाँ पे पेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि मैं ऑलरेडी पेस्ट कर चुका हूँ। तो आप इस तरीके से यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अब चलते हैं पिक्सल लैब में, ठीक है। मैं आपको बाद में इसको ओपन करके इसका रिव्यू भी दिखाऊंगा, लेकिन फ़िलहाल मैं आपको पहले पिक्सल लैब में ऐड करने का तरीका बताता हूँ। तो यहाँ पे अपनी पिक्सल लैब एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं। मैं सिंपल कोई भी मेथड यहाँ पे स्किप नहीं कर रहा, सिंपल आपके सामने मैंने ओके किया यहाँ पे, और नीचे ए का बटन बना हुआ है, उसके ज़रिए जाके आप यहाँ पे fonts के ऑप्शन मिलेगी आपको। ये रहा fonts, ओके। fonts के बाद आप माय fonts में जाएंगे। ऊपर माय fonts में जाने के बाद आपको यहाँ पर दो फाइलें नज़र आ रही हैं ऊपर, एक के ऊपर टी लिखा हुआ है और एक फोल्डर बना हुआ है। तो आपको फोल्डर के ऊपर क्लिक करना है। टी का जो बटन बना हुआ है इसके ऊपर अगर आप क्लिक करेंगे तो वो सिंगल सिंगल करके इसको ऐड करेगा, तो उसमें काफ़ी टाइम लगेगा, हमें पूरा फोल्डर ऐड करना है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अब वापस आपको अपना वो फोल्डर डाउन फाइंड करना है जहाँ पर आपने डाउनलोड किया था, जहाँ पर आपकी फ़ाइल ओपन पड़ी हुई है। तो डाउनलोड वाले फोल्डर में जाएंगे और यहाँ पे ये देखिए ट्वेंटी नाइन fonts pack है। इसी तरह ही आपके पास भी fonts का पैक आ जाएगा। उसके ऊपर आप क्लिक करके, ठीक है, यहाँ पे ऐड टू डायरेक्टरी कर सकते हैं। ऐड टू डायरेक्टरी करेंगे, पूरे का पूरा फोल्डर यहाँ पर ऐड हो जाएगा। यहाँ पर बहुत सारे आपको स्टाइलिश वाले fonts देखने को मिल जाएंगे। तो ये हो गया हमारा ऐड करने का मेथड।
तो अब बात करते हैं कंप्यूटर वालों के लिए। कंप्यूटर में आप इसको कैसे ऐड कर सकते हो, photoshop में, photoshop सी सी में, corel draw में, कोई भी एप्लीकेशन या चाहे वीडियो सॉफ्टवेयर है, वीडियो एडिटर सॉफ्टवेयर है, कोई भी जिसमें फॉन्ट ऐड करने के ऑप्शन है आप उसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास hindhi fonts pack आप देख रहे हैं और यहाँ पर मेरे पास देख रहे हैं urdu font pack, ठीक है। तो अब इनको हमने ऐड करना है, तो कैसे आप ऐड करेंगे, तो इसको आपने सिलेक्ट ऑल करना है। कंट्रोल ए इसकी कमांड है, ठीक है। आप कंट्रोल ए के ज़रिए इसको सेलेक्ट ऑल कर सकते हैं, या फिर सिंगल सिंगल जैसे भी आपको सेलेक्ट करना है आप इसको सेलेक्ट करिए। यहाँ पर कॉपी मिल जाता है, आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको जाना है माई सी ड्राइव में, ठीक है। लोकल ड्राइव डिस्क सी होता है, इसके ऊपर आपने जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका पाथ भी, और यहाँ पर आपको जाना है विंडोज़ में, ठीक है। विंडोज़ की ऑप्शन मिल जाती है। विंडोज़ में जाने के बाद आपको fonts का फोल्डर यहाँ पर मिल जाता है। fonts के फोल्डर में जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पहले से मैंने बहुत सारे fonts ऐड कर रखे हैं, लेकिन यहाँ पर हम उर्दू fonts आपको यहाँ पर आपको सिंपली पेस्ट कर देना, राइट क्लिक करके पेस्ट कर दीजिए, आपके सारे fonts यहाँ पर इंस्टॉल हो जाएंगे। आप देख सकते हैं मैंने उर्दू के fonts पहले से ही यहाँ पे इंस्टॉल कर रखे हैं, तो मैं यहाँ पर आपको इंस्टॉल नहीं करके दिखाऊंगा, लेकिन आप इस तरीके से आपको इंस्टॉल कर लेंगे। उसके बाद आप सिंपली अपना प्ले स्टोर खोलिए, प्ले स्टोर नहीं, आप photoshop खोलिए सॉरी, और उसके बाद अपना corel draw खोलिए। तो आप सिंपली कीबोर्ड से आप जो भी टाइपिंग करेंगे उसके बाद सेलेक्ट कीजिए, यहाँ पर इन पेज खोलिए, उर्दू के लिए, हिंदी के लिए, जो भी आप यूज़ करते हैं वो यूज़ करिए। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं बहुत आसानी से, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो hindhi fonts का पैक जो है वो भी अगर आपको हिंदी वाला चाहिए तो हिंदी वाला भी मैंने अपलोड कर दिया, उर्दू वाला भी अपलोड कर दिया। आपको मेरे चैनल का विज़िट करना चाहिए, वहाँ पे और भी बहुत सारे पैक्स आपको मिल जाएंगे, shapes font का पैक मिल जाएगा, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं।
थर्ड स्टेप रहता है इसको कैसे आप यूज़ कर सकते हैं, हिंदी या उर्दू लैंग्वेज को या कोई भी और लैंग्वेज जो कि इंग्लिश के अलावा होगी उसको यूज़ करने के लिए आपको उस लैंग्वेज का कीबोर्ड चाहिए होता है। तो यहाँ पर हिंदी या उर्दू लैंग्वेज का कीबोर्ड इंस्टॉल करने के लिए मैं यहाँ पर डबल टैप करता हूँ और अपना कीबोर्ड ओपन करता हूँ। जैसे ही मेरा नीचे कीबोर्ड आ गया तो ये कीबोर्ड एक्चुअली अलग अलग नहीं होता, हर सॉफ्टवेयर के लिए हर एप्लीकेशन के अलग नहीं होता, एक ही कीबोर्ड होता है अपने फ़ोन का। आप एक्चुअली कीबोर्ड अपने फ़ोन में इंस्टॉल करते हैं, वो कोई भी एप्लीकेशन हो फिर वहाँ पे वर्क करता है। तो यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर मुझे इंग्लिश लैंग्वेज अगर नीचे स्पेस बार प्रेस करूँ या किसी का और भी यहाँ पर सेटिंग से आ सकता है, तो मैं थोड़ा मूव करता हूँ तो यहाँ पर और कोई लैंग्वेज इंस्टॉल नहीं है। तो हमें एक और लैंग्वेज चाहिए, यहाँ पर मेरी उर्दू पहले से इंस्टॉल है, तो मैं आपको ये भी गाइड कर देता हूँ किस तरह से मेरा कीबोर्ड यहाँ पर आता है। तो यहाँ पर आपको थ्री डॉट मिल जाते हैं कीबोर्ड पे, यहाँ थ्री डॉट मिलेंगे। यहाँ पर किसी के कीबोर्ड पे सेटिंग का ऑप्शन होगा और इस टाइप का कोई भी सेटिंग का ऑप्शन हो सकता है। मैं यहाँ पे सेटिंग के बटन पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मुझे मिल जाती है, यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन आपको मिलना चाहिए। यहाँ पर सेटिंग के ऊपर मैंने क्लिक किया जैसे ही, तो मेरे पास सेटिंग आ गई कीबोर्ड की, ठीक है। और यहाँ पर टाइपिंग आ गया, लैंग्वेज आ गई। तो ये सबसे पहले हमें लैंग्वेज में जाना है, ठीक है। लैंग्वेज में जाएंगे तो यहाँ पर बहुत सारी लैंग्वेज आपको दी गई होंगी। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं जो भी आपको लैंग्वेज इंस्टॉल करनी है, या लाइक हिंदी हम करने वाले हैं तो यहाँ पर हिंदी आ गया, इसको मैं ओपन ऑन कर देता हूँ, ठीक है। इसको ऑन करेंगे, जैसे ही ऑन करेंगे तो इस आपके पास जो है ना थोड़ी सी लोडिंग होगी और ये कीबोर्ड इनपुट हो जाएगा। यहाँ पे तीनों बटन ऑन है, अगर उर्दू करनी है उर्दू सर्च कर सकते हैं। इसी तरीके से बहुत आसानी से आप इसको आ, कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर मैं वापस से देखता हूँ क्या हमारा हिंदी कीबोर्ड जो है वो इनपुट हुआ है या नहीं। तो मैं यहाँ पर लिखने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर देखिए हिंदी आ चुकी है नीचे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास हिंदी के जो fonts हैं वो भी आना शुरू हो गए हैं। और उसके बाद आप यहाँ पर हिंदी जो है टाइप कर सकते हैं बहुत आसानी से। तो यहाँ पर नीचे भी देखें मेरे पास उर्दू भी आ चुकी है, हिंदी भी आ चुकी है। ये देखिए ये हिंदी का कीबोर्ड हमारे पास आ चुका है। यहाँ पर जिसको हिंदी लिखना आती है वो यहाँ पर लिख सकता है। तो चले आपको थोड़ी सी लिख के ही दिखा देते हैं। ये देखिए आप बहुत आसानी से जो भी मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप कर रहा हूँ, लेकिन आप बहुत आसानी से इसको यूज़ कर सकते हैं अपने पिकार्ड में। ये पिकार्ड में भी ऐड हो गया होगा और पिक्सल लैब में भी ऐड हो गया। तो
दोस्तों मैंने पूरी कोशिश की कि आपको एक एक पॉइंट अच्छे से समझा पाऊँ, लेकिन फिर भी अगर किसी को कोई प्रॉब्लम आ रही हो, ऐड नहीं हो रहा, या फिर किसी का वर्क नहीं कर रहा, कीबोर्ड नहीं ऐड हो रहा, या फिर लेआउट की कोई भी किसी किस्म का मसला आता है, मुझे कमेंट बॉक्स में लाजमी बताएं, मैं उसका सोल्यूशन आपको बता दूंगा। और अगर किसी की और डिफरेंट टाइप की कोई प्रॉब्लम हुई fonts को लेकर तो उसको भी हम सॉल्व करेंगे। तो चलो इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।